Hello everyone, Assalamualaikum, I hope all of you are doing well. इस वीडियो में हम जिस टॉपिक के बारे में डिसकुशन करने वाले हैं, यह बहुत इंपोर्टन्ट है, यह फिर हम यह कहें हैं, अगर कि यह सोशियोलोजी की बैकबोन है, तो यह कहना गलत नहीं होगा, क्योंकि अगर August Comte को हम father of sociology कहते हैं, क्योंकि reason was he coined the term sociology plus he had given the concept of positivism, उन्होंने positivism का concept दिया था, इसका मतलब था application of scientific method to study social phenomena, इसके इलावा अगर हम sociology को science of society कहते हैं, तो यह साही चीजों की वज़ा ही social research है, यानि कि research के अंदर कुछ steps involved होते हैं, जिनमें हम empirically, scientifically, objectivity के साथ, चीजों को understand कर रहे होते हैं, और conclusions को draw out कर रहे होते हैं, यही वो research है, जिसके थूरू हम society में different phenomena को understand कर रहे होते हैं, और आने वले वक्त में होंगी इस फील के अंदर प्लस इस टॉपिक के हवाले से में पस काफी सारी रिक्वेस्ट आई थी फॉम जी विएवर्स इस प्लस इस बताए थे विरीबल्स बताए थे आप इस प्लेलिस में जाएगा रिसर्च वाली वहां पर एक लीजिएगा तो अभी जो कमिंग विडियोस होंगी इन में भी आप से सिफ बीफ ली जो में टर्म सें जो बीफ कॉंसेप्स हैं जो कि इंपॉर्टिंट टर्म जी रिसर्च कें अदर उनको डिसकर्स करेंगे और आने वाले वक में स्टाटिस्टिक्स और डिफर्ट चीजों की तरह जाएंगे So start करते हैं first of all by explaining what is science और मैं ये क्यों explain कर रही हूँ क्योंकि हम sociology को science of society कहते हैं तो पहले मुझे ये तो पता हो कि हम science किसे कहते हैं और फिर मैं ये देखूंगी हम मिलकर ये देखेंगे कि क्या sociology वाकिए में science है या नहीं है So science की एक definition लिखी वी आपके सामने Science is a method through which an organized and verified body of knowledge is discovered Means science एक तरीकार है, एक method है जिसके तूँ आप एक ऐसा knowledge discover करते हैं जो के organized भी होता है, organized का मतलब कुछ खास steps से, कुछ level से गुजरने के बाद हासिल किया जाता है और साथ में verified भी होता है, verified का मतलब है बार बार टेस्ट करने के बाद वो knowledge discover होता है तो अब हम apply करते हैं इसको sociology पे, देखें, sociology के अंदर भी मैंने तरी start में कहा research, sociology, discipline की backbone है, sociology में हम जितनी भी discoveries कर रहे होते हैं तो हम research कर रहे होते हैं और उस research में देखें हम different steps को follow कर रहे होते हैं और इसका मतलब organized हो गया और साथ ही साथ हम उसे बार बार test के through verify कर रहे होते हैं different test apply कर रहे होते हैं ताकि हम देखें कि हमें जो भी hypothesis या proposition बनाए हैं वो ठीक हैं या गलत हैं तो by this definition we can completely understand and we can completely relate that sociology is obviously a science sociology बिल्कुल a science है क्योंकि उसके अंदर भी हमारे पास ऐसा तरीक्यकार ऐसा method मौजूद है जिसमें कुछ steps भी हैं और जिसमें चीजें वेरिफा होती हैं अब हम बात करते हैं scientific method की scientific method क्या होता है इसकी क्या importance है इसमें क्या different points आते हैं तो इनको discuss करते हैं first of all जो sociologists हैं जो sociology study करने वाले लोग हैं वो different किसम के try it, try it का मतलब है ऐसे method जो पहले use हो चुके हैं यानि आज अगर आप सब familiar है research के राम से आपको survey का पता है, आपको case study का पता है, आपको qualitative का, quantitative का पता है but at least you people are familiar to all these terms so sociologists ये सारे tried methods को use करते हैं ये true methods है research के, जैसे के experiment हो गया, surveys हो गया, field research हो गई so सबसे पहले हमें ये दिखना है कि ये सारे methods हैं जो के tried है, tested है और true है, जिन्हें sociologists use कर रहे होते हैं अगर आप humans की बात करें और उनके social interactions की बात करें so we already know that these things are really diverse, human interactions diverse होते हैं, change होते रहते हैं so obviously it seems impossible कि हम इन चीज़ों के explain कर सके हैं ना जैसे अगर एक चीज़ मौझूद है, मिसाल की तोर पे, natural sciences की अगर बात करें जितने भी phenomena discovered हुएं, invent हुएं, तो हम ये रेखते हैं कि वो चीज़ें consistency के साथ मौझूद है, constant हैं लेकिन अगर हम human behavior की बात करें तो वो dynamic होते हैं, diverse होते हैं हमारे behavioral pattern में changes आते रहते हैं, तो इस हिसाब से इन चीज़ों को explain करना जरा सा impossible लगता है इस लिहाद से, कि देखें, जब एक चीज़ constant ही नहीं है, change हो रही है, तो आप उसे कैसे define करेंगे आप उसे कैसे generalize करेंगे साथी साथ, science के बारे में अगर बात की जाए, तो हम science से ये समझते हैं कि इसका मतलब है discoveries करना इसका मतलब है chemical reactions करना और different जिसम के ideas को right या wrong proof करना but human behavior को explore करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है और इसकी वज़ा क्या है, इसकी वज़ा वही वाली चीज़ है कि diversity है, changing patterns है, changing behaviors है so जो scientific method है, it basically involves developing and testing theories about the world based on empirical evidence हम जो scientific method, sociology के इंदर इस्तमाल करते हैं, इसका जो main मकसद है वो यह होता है कि आप different theories को develop भी करें और पर जो पहले से मौजूद theories हैं, उनको test भी करें ताके आप human, जो world है, जो हमारी दुनिया है, इसको आप social world कहते हैं उसके बारे में empirical evidence के साथ चीजों को understand कर सके हैं and it is defined by its commitment to systematic observation of the empirical world and strives to be objective, critical, skeptical and logical then scientific method के अंदर कुछ systematic observations involved होती हैं, कुछ steps involved होते हैं और basically scientific method objective होता है, दो टर्म जिस समाल होती है, यार रिखिएगा, एक होती है subjective, subjective का मतब होता है जिसमें किसी के अपने personal opinions involved हो, और एक होती है objective, जिसमें आपके personal opinions involved नहों बलके something that is based on empiricism, जो कि fact based हो, तो science भी या scientific method भी objective होता है, critical होता है, skeptical होता है और साथी साथ logical होता है, इसमें reasoning होती है, and it involves a series of steps, इसमें कुछ steps आते हैं, जो हम पहले भी discuss कर चुके हैं जाके हम मजीद discuss करेंगे इसी वीडियो के अंदर, so इसमें कुछ steps होते हैं, और यह steps कैसे बनाए गए हैं, यह centuries की scholarship के बाद, different scholars ने, different contributions के बाद, इन steps को बनाया है, ताके knowledge को discover किया जा सके, So this was a brief introduction to scientific method, अब देखते हैं, research steps कौन से होते हैं, first of all, you need to ask a question, कोई एक social problem है, कोई एक सवाल है, जो researcher के mind में आया, और उसमें उसके बारे में research स्टार्ट कर दी, भाई, अगर theory of society आई थी, तो उस theory के अंदर, जो facts बताए गए थे, जो reasons बताए गए थे, तो जाहरे उस time पे, researcher ने, sociologist ने देखा था, कि मेरे age grade, अगर society rate जादा हो रहा है, तो उसके पीछे main कौन कौन से reasons हो सकते हैं, कौन कौन से causes हो सकते हैं, उसके mind में आया तो उसने theory बनाती, इसके लावा stages of human thinking, कुछ mind में आया तो उसके बाद ये stages बनाए गए, और different theories जो हम जो सोसियोलोजिस थे, उनके mind में कोई question आया, कोई problem आया, कोई भी चीज, कोई observation, और उसके बाद इसके काम किया, जो first step होता है, research का, वो आपकी observation होती है, आपका एक सवाल होता है, कोई भी एक problem होता है, फिर उसके बाद, second step के अदर, आप उससे related, देख होते हैं, कि different existing sources करते हैं, means, इस related और कितने लोगों ने क्या क्या काम किया, related articles को देख रहे होते हैं, related theories को देख रहे होते हैं, फिर आप hypothesis बनाते हैं, यह सारी steps है, इनको end में दुबाया discuss करेंगे, hypothesis क्या है, इससे hypothesis के related video मौजूद है, चैनल के अंदर आप देख लिएगा detail में, hypothesis basically, एक proposition हो होता है, एक connection होता है, एक association होता है, इसे मिसाल के तर पर मैं कहूं के, smoking is related to death rate among the youngsters, और मैं specify कर दो कोई भी area, इसका मतला है, मैंने smoking और death rate इन दोनों को आपस में relate किया, को relate किया है, तो यह hypothesis हो जाएगा, पिर इसके बाद हम कोई design बनाते हैं, research design बनाते हैं, और हम पनी study को conduct क करते हैं, उस design के एज़ए हम different methods को select करते हैं, वो methods, जो है वो आपके research रिसर्ट कोई भी method को सकता है, qualitative research करनी है, quantitative करनी है, survey करनी है, case study करनी है, interviews, जो भी चीज़े हैं, वो सार एक design हो आपका, इसके बादे हैं आपना data collect करते हैं, और इसे analyze करते हैं, और interpret करते हैं, और आप conclusions करते हैं कि आपका क्या रिजर्ट निकला है और उसके बार आपने रिजर्ट को रिपोर्ट करवाते हैं एक रिपोर्ट भी करवाना इस इंपॉर्टन फिंक कि अब जितनी भी आप रिसर्च इन आर्टिकल्स पड़ते हैं बेसिकली उन लोगों ने भी दूस्पर काम करने के रिपोर्ट करवाया है तभी तो वो लोगों तक नॉलेज पहुंचा है वटना लोगों को कैसे बता चलेगा कि एक प्रॉब्रम का क्या सॉलिशन है या एक किसी एफेक्ट के पीछे कौन सा कॉज है तो यह रिसर्च स्टेप्स होते हैं और आज इस वीडियो के अंदर जित अगर इस वीडियो के यह एक प्रॉब्रम के साथ एसोशीयटेड होते हैं और उन लोगों के जो के यह उन गुप के यह मौजूद हैं उनके कोई खास अब्जेक्टिव थोते हैं कोई नॉम्स होते हैं वेल्यू जो उस सॉसाइटी में रहते होए वापस में शियर कर रहते हैं में अगर इस आयम लिविंग इन पाकिस्टानी सिसाइटी इट मैं कुछ नॉम्स हैं जो लोगों के साथ शेयर कर रही हूं मेरी कुछ अब्जेक्टिव हैं तो यह सारी चीज़ें होती हैं पिर लोगों की सोशल लाइफ होती है और उनकी लाइफ में सोशल प्रॉसेसे होते हैं पॉस्सिल के अंदर आप कोपरेशिंग के बॉड़ कर सकते हैं आप कॉंपिकूंशन की बात कर सकते हैं तो बैसिक लिवrü Tongami आ oyun है चीजिविल निला पेल कियुं को मित एफ लिवां से इन गल्राइफ सोशल प्रॉब्लम जिस हो इसे सज्रूबर जैए हुसे इन की कोई नाइटीन की बात करें तो है किसी की जबान पेक सवाल होता है what is the role of sociologist in the current pandemic तो आप फिर आपी रिखते है what are the causes behind it but what would be the consequences तो इस सारी चीजे हैं इस अगर एक problem society में आता है उसको solution की नहीं होती है तो कुछ steps के थू आप कुछ चीजों को analyze करने के थू evaluate करने के थू आप conclusions draw कर रहे होते हैं फिर जो आपका scientific method है it contributes to the general body of knowledge general body of knowledge का मतलब है आप ऐसा knowledge discover करते हैं जिसको फिर आप generalized कर देते हैं यानि अगर जैसे मैं आपको society theory की example दी थी अगर वो theory बनाई गई तो फिर उसको पूरी society के पर generalize किया गया means जहां पर भी society में मौझूद जहां पर भी society होगी तो उसके बीचे यह causes होंगे जो चार type of society society जो बताई गई थी तो उसके बीचे जो भी causes बताई गई थे मैंने कहा आता है थि जैनलाइजड है means आप उस knowledge को generalize कर देते हैं हमने जो तीन main perspectives discuss किये थे functionalist conflicts and symbolic interactionism वो फिर society के अंदर हर जगा अप्लाई हो रहे हैं उनको apply करने के बाद आप हर जगा society के हर चीज को understand कर रहे हैं so it means आप जो भी चीज़ें discover कर रहे होते हैं वो general body of knowledge होता है general होता है हर जगा एक साहता है आप अपलाई कर देते हैं पूरी सोसाइटी पर साथ ही साथ it also connect human knowledge connection बताता है human knowledge की बीच में connection किस तरह से एक चोटी से मिसाल है अगर आप research करते हैं तो आप literature review करते है literature review को मतलब है किसी और ने जो research की है जो उसका knowledge था आप उसे review कर रहे हैं फिर आप अपना knowledge को आपस में connection बता रहे हैं एक connection होता है then it is systematic analysis and observation that may lead to the development of generalization principle and theories resulting in prediction and possibly ultimate control of events in society यह एक ऐसा analysis है ऐसी systematic observation है जिसमें आप development करते हैं generalization की generalization का मतलब बता दिया है कोई ऐसा knowledge जो कि हर जगा एक society के अंदर particular society के अप्लाइ करते हैं साथी साथ इसके थू आप कुछ principles discover करते हैं ठीक है मिसाल की तौर पर अपने non-material culture के जो आसपेक्ट पढ़े थे norms and values अब एक तरह से आपको principles पता रहे होते हैं कि this thing is applied at your society and this is not this is expected this is acceptable this is do and this is don't of the society so यह सारी चीज़े हैं साथी साथ कुछ theories हैं जो के merge होती हैं और उनको प्लाइ करते हुए आप different चीज़ों की production करते हैं आप different events को अपनी society में control कर सकते हैं जैसे अगर again I would take an example of society अब उन्होंने जो भी reasons पता दिये थे अगर आज हम उसे किसी भी society में apply करें अगर आप इंडिया के अंदर किसी को society करते हुए देखते हैं चाहे वो कुई कि बड़ा extra होता है नॉर्मल इंसान होता है अगर आप Pakistani society के अंदर किसी student को उसके results में कम marks आने के विज़ाए करते हुए देखते हैं तो आप relate कर पा रहे होते हैं उस चुरी को जो आज से कफे और से पहले इस society के अंदर डिवैलप की गई थी बट आप प्रिडिक्ट कर पाते हैं आप अंडिस्टैंड कर पाते हैं उसको प्लाइए करके वे दैन इट अलसो टेंट तो आंसर और सॉशल प्रॉब्लम सबसे में चीज हमारी society के लिए इसने भी सोशल प्रॉब्लम्स मोजूद है उन इसके बाद पर मजीद आगे कंटिन्यू करते हैं फर्स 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 डेफिनेशन इसकी कॉर्डिंग सोशल रीसर्च एक सिस्टेमाइज इन्वेस्टिगेशन है जिसके तुरू आप न्यू नॉलजच को डिसकवर करते हैं अबाओ सोशल प्रॉब्लम्स बहुत असान है फ साथी में होने वाले इफरेंट फ्रेनोमेना के बारे में और साइटी में मौजूद डिफरेंट प्रॉब्लम्स के बारे में सेकंड डिफिनेशन है सोशल रीसर्च इस असाइंटिफिक अंडेटिकिंग विच वाइनस उफ लॉजिकल मेफर्स होते हैं मेंस इसमें कुछ ल करना साथ ही साथ सोसाइटी में मौजूद डिफरेंट पैटरंज डिफ डिफरेंट डिफरेंट लॉज डिफरेंट इंटर रिलेशन्शिप्स को एक्स्प्लेइन करना उनको एनलाइज करना यह सारा काम सोशल रीसर्च का होता है मेंस आप जितनी भी त्योरी देखते हैं आपने जितनी भी आर्टिकल सेखें हर गिसी के अंदर आपको रीसर्च मैथर्च नजर आएगा अगर वो इंपेरिकल है क्यों क्योंकि यही वो मैथर्ड है जिसके थू आप नॉलज़ को डिसकावर करते हैं इन यह सुसाइटी नाओ यह टॉक अबाउट करेक्रिस्टिक् डैट इस डिरिक्टे तोवर्जी शुलिशन ऑफ सोचल प्रॉब्लम्स डिस्रेंट सोचल प्रॉब्लम्स जो पी सिसाइटी में होते हैं उसका सॉलिशन आपको मिलता है सोचल रिसर्च के ज़री और इसमें बेसिकली कॉण एफ्ट एफेक्ट रिलेशनशिप डिसकावर हो जो कुण से तो मी कौन कौन से कौसे हो सकते हैं इस पैंडमिक के सोचली को जो काुज बदाएथिटे ठिरिस में मोब दाइब की अगर डिपर इच्छाइशन पारते रिकान कर दो इसी तरह से कोई भी हखगर चेंज आंगे क्यों प्रॉब्लम होता है तो यह देख पाते है इसी method के true, understand कर पाते हैं कि इसके पीछे क्या क्या causes है या अगर एक cause मौझूद है तो उसके आने वाले consequences क्या होंगे cause and effect relationship जो आप hypothesis जिसको आप कहते है Then, it emphasizes the development of generalization principles and theories ये बिल्कुल वही वही बात है जो पहले डिस्कुस कर चुके एक theory बना देते हैं, acknowledge है जिसको generalize कर दिये जाता है आपको कुछ society के लिए principles मिलते हैं, कुछ theories मिलती है जिसके true, आप future के अंदर भी predictions कर पाते हैं means अगर एक cause मौझूद है तो उसका effect यह consequences क्या होंगे आप उस पर बात कर पाते है It is based upon observable experience इसके अंदर, इसमें आप जितनी भी चीज़ें करते हैं उसकी जो base होती है वो observation होती है जो पहला step होता है वो observation होता है scientist, एक sociologist, एक analyst पहले किसी चीज़ को observe करते है और then उसके बारे में empirical evidence टिकर्टी करके उसके उपर काम करते है conclusions draw करते है and it involves new data from primary source अब इसमें data भी दो तरह का होता है इससे रेलेट भी वीडियो बनाऊंगी तो इसमें बताऊंगी data क्या होता है कोई भी information अब data दो तरह का हो सकता है एक primary और एक secondary primary का मतलब है आपने फुछ जाके वो data collect किया जिसको आप first hand knowledge करेंगे और दूसरा होता है secondary means किसी और ने इस पे काम किया रहा है किसी और की पास कहीं और से कोई source लिए और उस पे आपने काम करना start कर दिया existing data के उपर काम करना start कर दिया किसी और नए मकसद के लिए यह हम कर रहे होते हैं अकसर हम जो literature review करते हैं हम क्या करते हैं यह अगर हम किसी भी आर्टिकल के उपर review लिख रहे हैं यह simply अगर हम आर्टिकल लिख रहे हैं तो हम क्या करते हैं हम उसे related जितना भी knowledge है जितना भी data है उसको किसी अपने नए परकस के लिए यूज कर रहे होते हैं फिर it is carefully designed procedure इसमें जो procedures है वो बहुत carefully designed है इसमें जो test वगेरा होते हैं वो carefully designed है ताकि आप नए knowledge को discover कर सके ज्योंकि objective हो और most important thing है कि इसमें आप जितना भी data collect करते हैं यह जो भी चीज़ें कर रहे होते हैं it basically tries to the objective and logical applying research के अंदर हम objectivity की तरफ जाते हैं यह कहीं पर हमारे personal opinions यह subjectivity involved ना हो objectivity हो और साथ ही साथ logical हो means इसमें reasoning involved हो then it gives answers to many social problems many unsolved problems और सबसे important चीज़ जो researcher है उसका patient होना और unhurried होना बहुत ज़री है लेकिए हमने शुरू में जो science की definition discuss की थी उसमें एक word था verified कोई भी चीज वेरिफाइड ऐसे नहीं हो जाती है इसको बार बार टेस्ट किया जाता है कई बार आप जो hypothesis बनाएंगे जब आप data collect करें और इंटर्फीट करेंगे तो आपका hypothesis गलत भी साबित हो सकता है कई बार आप थीक साबित हो सकते हैं so you need to be patient आप बार बार चीज को करें तक कि वेलिडिटी आए तो अगर आप patient नहीं होंगे कर एक researcher patient नहीं होगा हर चीज काम करना चाहेगा in a in a hurry way so obviously फिर वेलिडिटी नहीं आती है researcher should be patient साथ ही साथ आप जो भी conclusions draw करें उसको आप carefully report करें तकि सही knowledge डूसरें तक पहुंचे और साथ ही साथ each important term जो भी चीज़ें जो भी terms involved होती है वो सब defined होती है specific होना बहुत जहुरी है means अगर आप research कर रहे हैं तो आपके topic से लिए कि आपके conclusion तक हर चीज specific हो topic के अंदर specific चीज नहीं है अगर आप education के किसी भी aspect पर काम करना चाहरें अब आपको पता ही नहीं है education के अंदर तो different parameters आ जाते हैं different levels आ जाते हैं different places आ जाती हैं तो आप specify करेंगे कि आप किस area में किस parameter की according काम करें specific होना भी बहुत जहुरी है then objectives कि अगर बात करें social research की objectives क्या है so first of all यह facilitate करती है understanding of human behavior आप इंसानों के behavior के बारे में understand कर पाते हैं और इसका जो बहुतर प्रूफ है वो मिलता है social psychology के different topics social psychology के clear list आप विजिट किजिएगा उसमें आप देखेंगे कि हम अगर different way में behave कर होते हैं उसके बीचे कुछ reasons होते हैं so human behavior understand कर पाते हैं साथ ही साथ हम नया knowledge acquire कर पाते हैं about different social phenomena and problems different social phenomena का relationship बता पाते हैं natural laws को find out कर पाते हैं means all in all अगर आप objective की बात करें तो हम अब तक इस video में understand कर चुके हैं कि social research का objective क्या है to discover a knowledge that is verified and organized so